आदरणीय उपराष्ट्रपति जी, लोकसभा के स्पीकर श्री om birla जी, श्री गुलाम नबी जी और एक प्रकार से आज के कार्यक्रम के केंद्र बिंदु श्रीमान Harivansh जी, Chandra Shekhar जी के सभी परिवारजन और उनकी विचार यात्रा के सभी सहयोगी बंधुगण, आज के राजनीतिक जीवन में, राजनीति के परिदृश्य में जीवन व्यतीत करने के विदाई के बाद दो साल के बाद भी शायद जीवित रहना बहुत मुश्किल होता है। लोग भी भूल जाते हैं, साथी भी भूल जाते हैं और शायद इतिहास के किन्हीं कोने में ऐसे व्यक्तित्व खो जाते हैं। इस बात को हमें दर्ज करना होगा कि उनकी विदाई के करीब बारह साल बाद आज भी Chandra Shekhar जी हमारे बीच में उसी रूप में जीवित हैं। मैं Harivansh जी को बहुत बधाई देना चाहता हूं। एक तो उन्होंने ये काम किया और दूसरा ये काम करने की हिम्मत जुटाई। हिम्मत इसलिए कि हमारे देश में वातावरण ऐसा बन चुका है कुछ कालखंड से जिसमें राजनीतिक छुआछूत इतनी तीव्रता पे है। कल तक Harivansh जी एक पत्रकारिता जगत से आए हुए निष्पक्ष और वैसे ही Rajya Sabha में डेप्यूटी चेयरमैन के रूप में काम करने वाले व्यक्ति, लेकिन शायद इस किताब के बाद पता नहीं Harivansh जी पे क्या-क्या लेबल लगेंगे। Chandra Shekhar जी, उनके साथ काम करने का तो हमें सौभाग्य नहीं मिला है। सबसे पहले उनको मिला था मैं 77 में, मिलना का तो अवसर मिला।
कुछ घटनाएं मैं जरूर यहाँ शेयर करना चाहूँगा। एक दिन हम, मैं और भैरों सिंह शेखावत दोनों हमारी पार्टी के काम से दौरे पर जा रहे थे और दिल्ली एयरपोर्ट पर हम दोनों थे। Chandra Shekhar जी भी अपने काम से कहीं जाने वाले थे, तो एयरपोर्ट पे दूर से दिखाई दिया कि Chandra Shekhar जी आ रहे हैं। तो भैरों सिंह जी मुझे पकड़ करके साइड में ले गए और अपनी जेब में जो था सब मेरी जेब में डाल दिया। और इतनी जल्दी जल्दी हो रहा था, ये सब मेरी जेब में क्यों डाल रहे हैं। इतने में Chandra Shekhar जी पहुंचे। आते ही Chandra Shekhar जी ने पहला काम किया, भैरों सिंह के जेब में हाथ डाला और इतनी लोग थे, मैं तब समझा कि क्यों डाला, क्योंकि भैरों सिंह जी को पान पराग और तंबाकू ऐसी खाने की आदत थी और Chandra Shekhar जी उसके बड़े विरोधी थे। जब भी भैरों सिंह जी मिलते थे वो छीन लेते थे और कूड़े कचरे में फेंक देते थे। अब इससे बचने के लिए भैरों सिंह जी ने अपना सामान मेरी जेब में डाला। कहाँ जनसंघ और भारतीय जनता पार्टी के लोग, उनकी विचारधारा, और कहाँ Chandra Shekhar जी और उनकी विचारधारा। लेकिन ये खुलापन, ये अपनापन और भैरों सिंह जी को भविष्य में कुछ न हो जाए इसकी चिंता Chandra Shekhar जी को रहना, ये अपने आप में बड़ी बात है जी। Chandra Shekhar जी अटल जी को हमेशा व्यक्तिगत तौर पर भी और सार्वजनिक तौर पर भी गुरुजी कह करके बुलाते थे और हमेशा संबोधन गुरुजी के नाते करते थे। और कुछ भी कहने से पहले सदन में भी बोलते थे तो गुरुजी आप मुझे क्षमा करिए, मैं जरा आपकी आलोचना करूंगा, ऐसा करके कहते थे। अगर आप पुराने रिकॉर्ड देखेंगे तो ये उनकी संस्कार और उनकी गरिमा प्रतिपल झलकती थी। आखिरकार जिस समय कांग्रेस पार्टी का सितारा चमकता हो, चारों तरफ जय जयकार चलता हो, वो कौन सा तत्व होगा जिस इंसान के भीतर, वो कौन सी प्रेरणा होगी कि इसने बगावत का रास्ता चुन लिया। शायद बागी बलिया के संस्कार होंगे।
शायद बागी बलिया की मिट्टी में आज भी वो सुगंध होगी, और जिसका परिणाम था इतिहास की दो घटनाएं बड़ी महत्वपूर्ण मैं नजर करता हूं। जयप्रकाश नारायण जी बिहार, महात्मा गांधी गुजरात। देश आजाद होने के बाद देश के प्रधानमंत्री का निर्णय एक गुजराती को करने की नौबत आई, तो उसने एक बिन गुजराती को चुना और लोकतंत्र की लड़ाई में विजय होने के बाद एक बिहारी को प्रधानमंत्री तय करने की नौबत आई, उसने एक गुजराती को प्रधानमंत्री चुना। उस समय ये था Chandra Shekhar जी बनेंगे या मोरारजी भाई बनेंगे। और उस समय मोहनलाल धारिया, क्योंकि मुझे Chandra Shekhar जी के कुछ साथियों के साथ जो संपर्क जब हमारा ज़्यादा रहा उसमें मोहन धारिया जी के साथ रहा, जॉर्ज फर्नांडिस के साथ रहा, और उनकी बातों में Chandra Shekhar जी के आचार और विचार ये हमेशा प्रतिबिंबित होते थे और आदरपूर्वक होते थे। और भी लोग होंगे जिनका शायद मेरा संपर्क नहीं आया होगा। Chandra Shekhar जी बीमार रहे और मृत्यु के कुछ समय पहले, कुछ महीने पहले उनका टेलीफोन आया मुझे। मैं गुजरात में मुख्यमंत्री था, तो उनका भाई दिल्ली कब आ रहे हो? मैंने कहा बताइए साहब क्या है। नहीं ऐसे ही एक बार अगर आते हो तो घर पे आ जाइए, बैठेंगे। मेरा स्वास्थ्य ठीक होता तो मैं खुद चला आता। मैंने कहा मेरे लिए बहुत बड़ी बात है, आपने मुझे फ़ोन करके याद किया है। तो मैं उनके घर गया और मैं हैरान था जी, स्वास्थ्य ठीक नहीं था, लंबे देर तक मुझसे बातें की और गुजरात के विषय में जानने का प्रयास किया, सरकार के रूप में क्या क्या चल रहा है वो जानने का प्रयास किया। लेकिन बाद में देश के संबंध में उनकी सोच क्या है, समस्याएं क्या दिख रही हैं, कौन करेगा, कैसे करेगा, भाई तुम लोग नौजवान हो, देखो क्या, यानी, और बड़े भावुक भी थे। वो मेरी उनसे आखिरी मुलाकात थी, लेकिन आज भी वो अमिट छाया, विचारों की स्पष्टता, जन सामान्य के प्रति कमिटमेंट, लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं के प्रति समर्पण, ये उनके हर शब्द में निखरता था, प्रकट होता था। Chandra Shekhar जी ये किताब Harivansh जी ने जो रखी है उसमें हम Chandra Shekhar जी को तो भली भांति समझने का अवसर मिलेगा, लेकिन उस कालखंड की जो घटनाएं हैं उन घटनाओं को संबंध में हमें जो अब तक बताया गया है उससे इसमें बहुत कुछ विपरीत है। और इसलिए हो सकता है कि एक वर्ग इस किताब को उस रूप में भी एनालिसिस करेगा, क्योंकि उस समय इतना, और एक हमारे देश में फैशन है कि कुछ लोगों को कोई कुछ अधिकार प्राप्त है, रिजर्वेशन है वहाँ। आज छोटा मोटा लीडर भी 10-12 किलोमीटर पदयात्रा करे तो 24 घंटे टीवी चला लेगा, मीडिया के पहले पन पर छप रहेगा। Chandra Shekhar जी ने चुनाव के इर्द गिर्द नहीं, पूर्णतया गांव गरीब किसान को ध्यान में रख के पदयात्रा की। इस देश ने उसको जो गौरव देना चाहिए नहीं दिया, हम चूक गए। और दुर्भाग्य, मैं बड़ा दर्द के साथ कहना चाहता हूं, दुर्भाग्य, उनके विचारों के संबंध में विवाद हो सकता है, आज भी किसी को इतराज हो सकता है, वही तो लोकतंत्र की विशेषता है। लेकिन बहुत जानबूझ करके सोची समझी रणनीति के तहत Chandra Shekhar जी की उस यात्रा को डोनेशन, करप्शन, पूंजीपतियों के पैसे, इसी के इर्द गिर्द चर्चा में रखा गया। ऐसा घोर अन्याय सार्वजनिक जीवन में अखरता है। मैं नहीं जानता हूं Harivansh जी ने इस पार्ट को इसमें लिया है कि नहीं लिया है, लेकिन मैंने उस बात को निकट से अध्ययन करने का प्रयास किया था। हमारे देश की एक और बात रही, आज की पीढ़ी को पूछा जाए कि देश में कितने प्रधानमंत्री हुए, शायद किसी को पता नहीं। कौन हुए बहुत कम लोगों को पता होगा। बहुत प्रयत्नपूर्वक भुला दिए गए। ऐसी स्थिति में Harivansh जी आपने बहुत बड़ी हिम्मत की है, आप बधाई के पात्र हैं। हर किसी का योगदान है, लेकिन एक जमात है, माफ करना मुझे, देश आजाद होने के बाद बाबा साहब आम्बेडकर की छवि क्या बना दी गई, सरदार वल्लभ भाई पटेल की छवि क्या बना दी गई। ये तो कुछ समझते नहीं है, ये तो ढिकने हैं, फलाने हैं, वगैरह वगैरह। लाल बहादुर शास्त्री जी वे भी अगर जिंदा लौट करके आए होते और जीवित होते तो ये जमात उनको भी पता नहीं क्या क्या प्रकार के रूप में प्रदर्शित कर देती। लाल बहादुर शास्त्री जी बच गए क्योंकि उनकी शहादत बहुत बड़ी चीज बनी। उसके बाद फलाना प्रधानमंत्री क्या पीता है, मालूम होगा मोरारजी भाई के लिए यही चर्चा चला दी गई। फलाना प्रधानमंत्री मीटिंग में भी सोता है, फलाना प्रधानमंत्री तो बैकस्टैप करता है। यानी जितने भी हर एक को एक ऐसे टाइटल दे दिए गए ताकि उनका काम, उनकी पहचान दुनिया को हो ही नहीं, भुला दिया गया। लेकिन आप सबके आशीर्वाद से मैंने ठान ली है, दिल्ली में सभी पूर्व प्रधानमंत्री, सभी, उनका एक बहुत बड़ा आधुनिक म्यूजियम बनेगा। सभी पूर्व प्रधानमंत्री के परिवारजनों से, मित्रों से मेरा आग्रह है कि वो सारी चीजें इकट्ठी करें ताकि आने वाली पीढ़ी को पता चले हाँ, Chandra Shekhar जी हमारे प्रधानमंत्री थे और उनके जीवन में ऐसी ऐसी विशेषताएं थी, उनका ये ये योगदान था। चरण सिंह जी की ये ये विशेषताएं थी, योगदान था। देवगौड़ा जी के ये ये योगदान है, आई के गुजराल जी का ये ये योगदान है, डॉक्टर मनमोहन सिंह जी का ये ये योगदान है। सभी राजनीतिक छुआछूत के परे एक नए राजनीतिक कल्चर की देश को आवश्यकता है, उसको हम इसी प्रकार से लाने का प्रयास कर रहे हैं। Chandra Shekhar जी आज भी अगर सही पर्सपेक्टिव में लोगों के सामने लिया जाए तो आज भी नई पीढ़ी को प्रेरणा दे सकते हैं। आज भी उनके चिंतन से यंग टर्क का मिजाज डेमोक्रेटिक वैल्यूज के साथ उभर करके आ सकता है। अनडेमोक्रेटिक रास्ते उसको छूने का जरूरत नहीं पड़ेगी।
मुझे बराबर याद है जब प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा देना था उनको, यहाँ दिल्ली में तूफान मच गया था और वो भी कोई आईबी के पुलिस वाले के कारण। देश की सरकार दुनिया में जब लिखा जाएगा कि किसी पुलिस वाले के कारण सरकारें गिर सकती है। उस दिन मैं नागपुर में था, अटल जी आडवाणी जी का एक कार्यक्रम था वहाँ, लेकिन उनका जहाज बाद में आना था, मैं पहले पहुंचा था। तो जहां मेरा स्थान था वहां पर Chandra Shekhar जी का फ़ोन आया। मैंने फ़ोन उठाया, सीधे ही वो फ़ोन पर थे। उन्होंने कहा भाई गुरुजी कहाँ है? मैं कहा साहब अभी तो उनका जहाज़ पहुंचा नहीं है, शायद आने में एक घंटा लगेगा। बोले मैं वेट कर रहा हूँ, तुरंत मुझसे बात कराइए और उनको बता दीजिए कि मैं इस्तीफा देने का मन बना चुका हूँ, लेकिन मैं उनसे बात करना चाहता हूँ। दिल्ली में जो कुछ भी घटनाएं हो रही थी, अटल जी उस दिन नागपुर थे, मैं उस कार्यक्रम के लिए व्यवस्था के लिए वहाँ पहुँचा था। लेकिन Chandra Shekhar जी उस समय भी गुरुजी जिनको कहते थे, अपना आखिरी निर्णय से पहले उनसे बात करने के लिए वो बड़े आतुर थे। ऐसी अनेक विशेषताओं के साथ जिन्होंने देश के लिए इतना पूरा जीवन और ये परिसर एक प्रकार से देश के दलित, पीड़ित, शोषित, वंचित, गरीब, जिनके दुख दर्द को अपने में समेटे हुआ एक इंसान 40 साल तक अपनी जवानी इसी परिसर में खपा के गया एमपी के रूप में। उसी परिसर में आज हम शब्द देह से उनको फिर से एक बार पुनः स्मरण कर रहे हैं, पुनर्जीवित कर रहे हैं। उनसे प्रेरणा लेकर के हम भी देश के सामान्य मानव के लिए कुछ करें, यही उनके प्रति सच्ची आदरांजलि होगी। मैं फिर एक बार Harivansh जी को हृदय से बहुत बहुत बधाई देते हुए, उनके परिवारजनों को भी याद करते हुए मेरी वाणी को विराम देता हूं। धन्यवाद।